19 अप्रैल से शुरू हुआ मतदान का सिलसिला 1 जून को संपन्न हो गया है। निर्वाचन आयोग ने इस बीच विपक्ष के निर्वाचन आयोग में की गई शिकायत से लेकर सोशल मीडिया पर की गई शिकायत और चलाए गए नैरेटिव का जवाब आज दिया है और निर्वाचन आयोग ने कहा है कि जिसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये कहा कि जिन लोगों ने नैरेटिव सेट करने की सोची उनके वो अफवाहों से के अलावा और कुछ नहीं है। 18वीं लोकसभा का चुनाव सबसे ज़्यादा लंबा चलने वाला चुनाव है। अगर इसकी हम प्रेस कॉन्फ्रेंस की पांच बातों का जिक्र करें तो पांच बातों में अव्वल सबसे बड़ा टेक अवे ये है कि निर्वाचन आयोग ने तौबा की है ऐसी गर्मियों में आइंदा चुनाव कराने से। मुख्य निर्वाचन आयुक्त rajiv kumar ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि आइंदा ये तो तय है कि इतनी गर्मियों में इतने लंबे चुनाव नहीं होने चाहिए, क्योंकि एक महीना पहले ही चुनावी प्रक्रिया पूरी हो जानी चाहिए थी। लेकिन जो चुनाव देश का गौरव है, यानी चुनाव का पर्व देश का गर्व, इसे रेखांकित करते हुए निर्वाचन मुख्य निर्वाचन आयुक्त ने कहा कि 642 मिलियन वोटर, जो 27 देशों की जनसंख्या से भी कई गुना ज्यादा हैं, इन लोगों ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। कुल मतदान की बात करें तो उसमें सबसे बड़ा टेक अवे ये भी है कि जम्मू कश्मीर के लिए चुनाव का, विधानसभा चुनाव का रास्ता साफ हो गया है, जिसमें आयोग ने कहा कि 55% के करीब पूरे जम्मू कश्मीर में और 50% से अधिक घाटी में हुआ मतदान अपने आप में बहुत बड़ी कहानी कहता है। यानी जम्मू कश्मीर के लोगों की आकांक्षाएं इस चुनाव में साफ-साफ दिखाई पड़ती हैं। इसके अलावा तीसरा टेक अवे अगर हम बात करें तो आयोग ने यह भी कहा है कि जो रिकॉर्ड बने हैं उसमें महिला मतदाता 312 मिलियन महिला मतदाताओं ने हिस्सा लिया है। जो फिजिकली वीकर लोग हैं उसमें 85 प्लस के लोगों ने मतलब रिकॉर्ड बनाया है, जिसमें दिव्यांग मतदाता भी हैं, 85 साल से ऊपर के मतदाता भी हैं, जिनके घर जाकर मतदान कराया गया। इसके अलावा 1.5 करोड़ पोलिंग में सिक्योरिटी ऑफिसर, सिक्योरिटी पर्सनल की उपस्थिति, 135 स्पेशल ट्रेन चली, 4 लाख से ज़्यादा गाड़ियां, वाहनों का इस्तेमाल किया गया, अड़सठ हज़ार एक सात सौ चौंसठ मॉनिटरिंग टीमें लगी और एक हज़ार छः सौ तिरानवे यानी लगभग 1700 उड़ानें भरी गईं, जिसमें ये बताया गया, जिसमें मतदान को बिल्कुल स्मूथ और हर एक मतदाता तक पहुंच सुनिश्चित कराई गई। इसके अलावा निर्वाचन आयोग ने यह भी कहा कि विपक्ष जिस तरह से आलोचना कर रहा है कि हमें मतदान का जो डेटा है वो देर से मिला, उस पर भी अपनी सफाई दी। उस पर भी ये कहा कि जो प्रोसेस है उन्नीस सौ बावन से जो प्रक्रिया चल रही है उसको और पारदर्शी बनाया जा रहा है, जिसमें अब तक बनाया गया है और जिसमें पहले मैनुअल था, अब लेकिन सारा मैकेनिज्म हो गया है। तो इस, इसके लिए भी ये कहा कि जब डेटा धीरे-धीरे आ रहा है, उन्होंने पूरी प्रक्रिया बताई, विस्तार से समझाया कि क्या प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया का हैंड नोट, हैंडबुक चुनाव आयोग की वेबसाइट पर भी है। साथ ही ये भी कहा कि जो प्रक्रिया अपनाई जा रही वो अपने आप में पारदर्शी है, वो अपने आप में एक स्थापित परंपरा है, लिहाजा चलते चुनाव में उसमें बदलाव नहीं किया जा सकता है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो आयोग ने कही वो ये कही 2019 के चुनाव में, चुनाव से पहले 2024 के आम चुनाव से पहले विपक्ष ने जिस तरह से पहले सबसे पहले वोटर लिस्ट का मामला उठाया, इसके बाद जब उसमें बात नहीं बनी तो ईवीएम का मामला उठाया और उसके बाद लोगों ने गलत नैरेटिव यानी अफवाहों के जरिए निर्वाचन आयोग पर शक उठाया, यानी जनता के बीच में उनकी छवि खराब करने की कोशिश की। लेकिन आयोग ने कहा कि जब मत मतगणना हो या मतदान हो, लगभग 30-35 लाख लोगों की उपस्थिति में होते हैं, जो लोग सीधे-सीधे मतदान की प्रक्रिया से जुड़े हैं, मतगणना की प्रक्रिया से जुड़े हैं, तो ऐसे में आयोग क्या आयोग की भूमिका सीमित रहती है, पारदर्शी रहती है, लिहाजा उस पर आरोप लगाना उचित नहीं है, क्योंकि ये ऐसे लोग जो निष्काम भाव से सिर्फ सरकारी अमला हो, निर्वाचन कराने के लिए हर मतदान केंद्र तक, मतदाता तक पहुंचने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाता है, इतनी मुश्किलों में जाता है, ऊंचे पहाड़ों पर चढ़ता है, नदियां पार करता है, जंगलों को पार करता है और वो मतदान केंद्र तक पहुंचता है, वहां से वापस आता है, डेटा इकट्ठा करता है। तो ऐसे में आप ये उम्मीद कैसे कर सकते हैं कि 24 घंटे के अंदर सारे डेटा आ जाएंगे? सारे डेटा आने के लिए भी ज़रूरी है कि वो मतदान केंद्र से और जिला मुख्यालय तक न केवल ईवीएम के साथ सुरक्षित पहुंचे, बल्कि उसकी जो वो डेटा सेवन, सेवनटीन सी, फॉर्म सत्रह सी में जो डेटा है उसे कंपाइल करना, उसका वेरीफाई करना और उसके बाद वो तमाम जानकारियां मुहैया कराना, वेबसाइट तक जाना, इसमें समय लगता है और इस समय को कंसीडर किया जाना चाहिए, क्योंकि लगभग 24 से 36 घंटे कई बार डेटा अपडेट होते होते टाइम लगता है, क्योंकि पोलिंग पार्टी को जिला मुख्यालय तक आने में समय लगता है। वो समय तो दिया जाना चाहिए, लेकिन जब लोगों के मन में शक हो और बेवजह का शक हो, तो बेवजह के शक का इलाज तो हकीम लुकमान के पास भी नहीं है। लिहाजा ऐसे में मुख्य निर्वाचन आयुक्त ने अपनी भावनाओं को कविताओं के जरिए व्यक्त किया और उन्होंने बताया कि माली को कितनी चिंता रहती है चमन की, लेकिन फूल तोड़ने वालों को कोई चिंता नहीं लगती और उसे ये नहीं लगता कि इन फूलों को इतना बड़ा होने में कितनी मेहनत लगी है, कितने दिन का चैन और रात की नींद हराम हुई है। फिलहाल निर्वाचन आयोग ने यह भी कहा कि जो डाक मतपत्र हैं उनकी गिनती को लेकर जो विपक्ष ने सवाल उठाए हैं, उन सवालों में भी दम नहीं है, क्योंकि ये पुरानी परंपरा है जिसमें 8 बजे से मतगणना शुरू होती है और 8 से 8:30 पहले आधे घंटे डाक मतपत्र की गिनती होती है और इसके बाद आ-, 8:30 बजे से ईवीएम खुलना शुरू हो जाती हैं और ईवीएम के साथ ही तीसरी प्रक्रिया वो है जिसमें जो 85 साल से ऊपर के लोग और जो ईवीएम का रैंडम हर इलेक्शन, हर विधानसभा क्षेत्र से 5 मशीनों को रैंडमली सेलेक्ट किया जाता है और उसकी गणना होती है, जिसके वीवीपैट की मशीनों के साथ, वीवीपैट की पर्चियों के साथ ईवीएम के आंकड़े को मिलाया जाता है। ये तीनों चीज़ें पैरेलल, त्रिवेणी की तरह ये पैरेलल चलती हैं, जिसमें बहुत सारे, अब विपक्ष का कहना है कि डाक मतपत्रों की गिनती सार्वजनिक क्यों नहीं की जाती, वो इसलिए नहीं की जाती कि डाक मतपत्र में बहुत सारे इनवैलिड भी होते हैं, लेकिन अगर हार जीत का अंतर इनवैलिड मत, डाक मतपत्रों से कम का होता है तो प्रक्रिया ये कहती है कि उन्हें एक बार फिर से देखा जाए और उसमें जिन मतपत्रों को समझ में आता है कि यहाँ तक उसका वोट कौन सी पार्टी को गया है, जहाँ बहुत छोटी सी मिस्टेक होती है या थोड़ी सी चूक होती है, उसको कंसीडर किया जाता है, लिहाजा वो गिनती शुरू में नहीं बताई जाती है क्योंकि उससे बेवजह का कंफ्यूजन होगा और कंफ्यूजन होने के साथ साथ अगर कंफ्यूजन नहीं होगा तो कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश की जाएगी और फिर एक नैरेटिव सेट करने का मौका दिया जाएगा कि निर्वाचन आयोग की नीयत पर, निष्ठा पर प्रश्न किए जाएंगे। यानी वैसे ही जैसे सीता की अग्नि परीक्षा के बाद भी उनकी निष्ठा पर, उनकी सत्यता पर प्रश्न किए गए, प्रश्न उठाए गए, कुछ इसी अंदाज में निर्वाचन आयोग ने इन सभी प्रश्नों का उत्तर दिया है। लगभग घंटा भर से ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंस चली, जिसमें वीडियो भी दिखाए गए और जिसमें आयोग ने हर तरह के सवालों के जवाब दिए और ये बताने की कोशिश की कि सिर्फ शक के आधार पर, सिर्फ मानसिक कल्पना के आधार पर आरोप लगा देने का कोई मतलब नहीं है, तर्क के आधार पर बातें की जाएं। और अगर जो इनका आरोप है कि मतदाता सूचियों में गड़बड़ी है, तो साढ़े चार साल ये लोग कहाँ थे? पिछली बार भी इन्होंने ऐसे ही आरोप लगाए, लेकिन जब ऐसा क्यों होता है कि जब चुनाव होने वाले होते हैं या चुनावी प्रक्रिया शुरू हो जाती है तब ये सवाल यहाँ से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक उठाने का मतलब क्या है, इसके पीछे की भावना क्या है, जनता इसे बेहतर से समझ ले, क्योंकि चुनौतियां तर्कों के आधार पर दी जानी चाहिए, ना कि अफवाहों के आधार पर। कैमरामैन प्रेमचंद मिश्रा के साथ संजय शर्मा, दिल्ली, आज तक।